टीवी से फिल्मों तक अपना एक अलग ही नाम बनाने वाली हिना खान इस वक्त अपने ब्रेस्ट कैंसर की खबर को लेकर काफी ज्यादा चर्चाओं में हैं हाल ही में एक्टरस ने इस बात को रिवील किया कि उन्हें थर्ड स्टेज का ब्रेस्ट कैंसर डेगनॉस हुआ है इसके बाद उनका कोई पोस्ट सामने नहीं आया लेकिन उस पोस्ट पर तमाम सिलेब्रिटीज के रियाक्शन देखने मिले अब ऐसे में जहां एक तरफ एक्टरस ब्रेस्ट कैंसर से जूज रही हैं तो उसी वक्त उन्होंने अपने फैंस के साथ एक पोस्ट शेयर किया है दरसल ये रिश्टा क्या कहलागा है सीरल की अक्षरा यानि कि आपकी हिना खान इस वक्त काफी मुश्किलों में है से 36 साल की हिना को थर्ड स्टेज ब्रेस्ट कैंसर हो गया जिसका खुलासा एक्टरस ने खुद अपने एक इंस्टाग्राम पोस्ट के जरिये दिया हाला कि उन्होंने ये कहा कि वो स्ट्रॉंग है और कफी ज्यादा कमिटिड है अपने उस जर्णी के लिए जो उनके लिए अब आगे आने वाली है लेकिन फिर भी फैन्स लगातार डरे हुए है ऐसे में फैन्स हो या फिर उनके टीवी फ्रिटर्निटी के दोस्त हर कोई उन्हें दुआएं भेज रहा है शेहनास गिल से लेकर अंकीता लोखंडे रश्मी दिसाई से लेकर रदिमा पंडित के कॉमेंट्स देखे गए टीवी की तमाम सेलेब्रिटीज ने उन्हें अपनी दुआएं भेजी और इसी बीच अब एक्ट्रस का पहला पोस्त सामने आ चुका है एक्ट्रस ने इस खबर को रिवील करने के बाद अपनी पहली इंस्टरग्राम स्टोरी शियर की है जिसमें उन्होंने दो दिल बना कर ये लिखा कि ये वक्त भी गुजर जाएगा इस टू शेल पास हिना की मोटिवेशन और हिम्मत को देखकर फैन्स उनकी काफी तारीफ कर रहे है फैन्स ने कहा कि इस खतरनाक बिमारी का नाम सुनकर लोग तूट जाते हैं और महीं हिना खान इतनी मजबूत है कि वो औरों को हिम्मत दे रही है इस बात में कोई शक नहीं है कि इस खबर ने हर किसी का दिल दोट दिया हिना खान की हेल्थ को लेकर इस वक्त उनके फैन्स लगातार दुवाई कर रहे हैं उनके अच्छे हेल्थ की कामना कर रही है आपको बता दे हिना खान ने अपने उस पोस्ट में इस बात को भी शेयर किया था कि उनका इलाज अब शुरू हो चुका है और जल्द से जल्द सर्जरी के तयारी होगी फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही हिना खान की इस खबर पर आपका क्या कुछ है कहना कॉमेंट सेक्शन में बताइए को कि उनका इस खबर आपका का इस खबर दोस्तों इस खबर आपका गार्पका इस खबर आपका है झाल झाल झाल